जय महाकाल। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको रक्षाबंधन से संबंधित जानकारी दूंगा। रक्षाबंधन कब का रहने वाला है, रक्षाबंधन का पर्व कब मनाना है, शुभ मुहूर्त क्या है, कौन-कौन सी राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं, कौन से उपाय हम करें जिससे हमारी हर मनोकामना पूरी हो। रक्षाबंधन का पर्व श्रावण मास की पूर्णमासी को मनाया जाता है। यह पूर्णमासी बड़ी पूर्णमासी है। इस बार पूर्णमासी पर 200 सालों के बाद में बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है, लेकिन सावर पूर्णमासी पर कई ऐसे योग बनते हैं। भगवान शिव, भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी, गौ माता, इन सभी की पूजा का विशेष महत्व है और साथ ही पर्व मनाया जाता है रक्षाबंधन का। रक्षाबंधन का पर्व भाई बहन के प्रेम का प्रतीक है। यह पर्व बड़ा ही पवित्र पर्व है। हिंदू धर्म में रक्षाबंधन बेहद ही खास त्योहारों में से माना जाता है, क्योंकि यह त्यौहार भाई और बहन के रिश्ते का प्रतीक माना जाता है। रक्षा करने और करवाने के लिए बांधा जाने वाला पवित्र धागा रक्षा सूत्र रक्षाबंधन कहलाता है। जिस प्रकार से यह रक्षा सूत्र रक्षाबंधन के नाम से जाना जाता है, उसी प्रकार से इसका महत्व भी बहुत ज़्यादा है। बहन अपने भाई की कलाई पर एक धागा बांधती है जिसे रक्षा सूत्र कहते हैं। इस धागे में परमात्मा की असीम शक्ति होती है। बहन अपने भाई की लंबी उम्र के लिए व उनके सुखी दाम्पत्य जीवन के लिए भगवान से प्रार्थना करती हैं। लेकिन एक चीज़ का ध्यान बहनों को भी रखना है और भाइयों को भी रखना है। रक्षाबंधन का पर्व मनाते समय मुख आपका उत्तर या पूर्व की तरफ होना चाहिए, सिर पर वस्त्र होना चाहिए, उगारे सिर राखी नहीं बांधनी है। राखी बांधने से पहले राखी की जो थाली है, जो थाली तैयार करेंगे आप सामग्री की, वह आपको गणेश जी के सामने समर्पित कर देनी है। पहली राखी भगवान गणेश जी को, दूसरी भगवान कृष्ण को जरूर बांधें। साथ ही भगवान से सुखी दाम्पत्य जीवन के लिए प्रार्थना करें। फिर उसके बाद में रक्षाबंधन शुभ मुहूर्त पर प्रारंभ करें। भद्रा काल को छोड़ करके राखी का पर्व मनाया जाता है। इस बार रक्षाबंधन 2 दिन की रहने वाली है। ये पवित्र पर्व श्रावण शुक्ल पूर्णिमा को मनाया जाता है। इस दिन बहनें अपने भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधती हैं। भाई बहनों को जीवन भर उनकी रक्षा का वचन देते हैं। इस बार रक्षाबंधन का पर्व 30 और 31 अगस्त 2 दिन मनाया जाएगा। भद्रा होने की वजह से 30 अगस्त की रात या 31 की सुबह मनाना उचित नहीं होगा। वैसे तो यह रक्षाबंधन का जो पर्व है वह सुबह और दोपहर को मनाया जाता है, लेकिन 30 तारीख को ना दोपहर को मनेगा ना ही सुबह को मनेगा। 31 तारीख की सुबह को यह पर्व मनेगा और 30 तारीख की रात को यह पर्व मनाया जाएगा।
अगर शुभ घड़ी की बात करें चौघड़ियों के हिसाब से तो साढ़े आठ बजे से ही मुहूर्त प्रारंभ हो जाएगा, जो कि शुभ मुहूर्त में राखी बांधना बेहद ही शुभ माना जाता है। आप साढ़े आठ बजे से लेकर के साढ़े नौ बजे के बीच में राखी बांध सकते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा जो शुभ मुहूर्त रहेगा वो नौ बजे से लेकर के नौ बज के पाँच मिनट से लेकर के साढ़े नौ बजे का शुभ मुहूर्त रहेगा। उसके बाद में आप नौ बजे से लेकर के और इकतीस तारीख की सुबह सात बज के सात मिनट तक आप ये पर्व मना सकते हैं। तीस अगस्त को पूर्णिमा तिथि के साथ ही भद्रा काल प्रारंभ हो जाएगा। शास्त्रों में भद्रा काल में श्रावणी पर्व मनाना निषेध माना गया है। तीस अगस्त को भद्रा काल रात नौ बजकर के दो मिनट तक रहेगा। इस समय के बाद ही राखी बांधना ज़्यादा उपयुक्त रहेगा। राखी बांधने के लिए दोपहर का समय शुभ होता है। ऐसे में तीस अगस्त के दिन भद्रा काल के कारण राखी बांधने का मुहूर्त सुबह के समय नहीं होगा। उस दिन रात में ही राखी बांधने का मुहूर्त है। इकतीस अगस्त को श्रावण पूर्णिमा सुबह सात बजकर के पाँच मिनट तक रहेगी। इस समय भद्रा का साया नहीं है, इसलिए आप सुबह सुबह भी राखी का पर्व मना सकते हैं। रक्षाबंधन के दिन सबसे पहले बहन भाई जल्दी सुबह उठकर स्नान आदि कर लें, साफ सुथरे कपड़े पहनकर सूर्य देव को जल चढ़ाएं, फिर घर के मंदिर में या पास ही के मंदिर जाकर पूजा अर्चना करें। भगवान की आराधना के पश्चात राखी बांधने से संबंधित सामग्री एकत्र कर लें। इसके बाद मुख्य रूप से चांदी, पीतल, तांबा या स्टील की कोई साफ थाली लें। उस पर एक सुंदर साफ कपड़ा बिछा लें। उस थाली में एक कलश, नारियल, सुपारी, रोली, चंदन, अक्षत, दही, राखी और मिठाई लें। सामग्री को सही से रखने के बाद ही घी का दिया जलाएं। घी का दिया जलाना बहुत ही शुभ होता है। साथ ही पूजा की थाली में तीन चीज़ें मुख्य रूप से रखें। थोड़ी सी हरी दुर्वा जरूर रखें, साथ ही अक्षत साबुत रखें, टूटे हुए चावल नहीं होने चाहिए। और चंदन और हल्दी, आपको पीला चंदन रखना है और साथ ही आप रोली भी रखें। चंदन और रोली को मिक्स करके आपको उससे टीका लगाना है। यह थाल पहले घर में या मंदिर में भगवान को समर्पित करें। सबसे पहले एक राखी कृष्ण भगवान और गणेश जी को चढ़ाएं। भगवान को राखी अर्पित कर ऊपर बताए गए शुभ मुहूर्त देखकर अपने भाई को पूरब या उत्तर की तरफ मुख करके बिठा बिठाएं। उसके उपरांत भाई को तिलक लगाएं, फिर राखी यानी रक्षा सूत्र बांधें। उसके बाद आरती करें। इसके बाद अपने भाई का मिठाई से मुंह मीठा करें। राखी बांधते वक्त इस बात का विशेष ध्यान रखें कि भाई बहन दोनों का सिर किसी कपड़े से ढका होना चाहिए। इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना है।
रक्षाबंधन के दिन भाइयों को राखी बांधते समय मुहूर्त का खास ध्यान रखें। राखी के दिन भाई को तिलक लगाने के लिए चंदन या फिर रोली का इस्तेमाल करें। राखी से पहले भाइयों की पूजा करते समय इस बात का ध्यान रखें कि जो चावल है वो टूटे हुए नहीं होने चाहिए। इस दिन भगवान शिव का विशेष रूप से अभिषेक करें। भगवान का अभिषेक करना है, जिसे रुद्राभिषेक बोला जाता है। उसके बाद ग्यारह बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय लिख करके या श्री राम लिख करके भगवान शिव को समर्पित करें। भगवान को एक धतूरे का फल समर्पित करना है, उसमें अच्छी तरह से आपको चंदन लगा देना है। एक मुट्ठी चावल शिवलिंग पर चढ़ाएं अपनी इच्छा बोल करके और इस दिन गौ माता को मीठा खिला करके आएँ। भगवान विष्णु के सामने दीपक जलाएं। भगवान शिव को रुद्राक्ष और पीला पुष्प अर्पण करें, भस्मी अर्पण करें और खीर का प्रसाद गाय के दूध में खीर बना करके फिर खीर में घी डाल करके, शहद डाल करके, पंचमेव डाल करके भगवान शिव को भोग लगाना है। दोस्तों, इस दिन मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, Singh Rashi, कन्या राशि, तुला राशि, कुंभ राशि, मीन राशि, ये राशियां तो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है, लेकिन सभी राशि वालों को उपाय मिल करना है, सभी को आशीर्वाद प्राप्त होगा, सभी की मनोकामना पूरी होगी। उपाय करने से हमारे योग और ज़्यादा प्रबल हो जाते हैं। उपाय करने से हमारी किस्मत बदलती है और जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाती हैं। तो प्रत्येक व्यक्ति को इस दिन उपाय जरूर करने हैं। बड़ी पूर्णमासी है और योग बहुत ही अच्छा है। इस बार कई ऐसे योग बन रहे हैं, अगर आप उपाय करते हैं तो बहुत ही जल्दी लाभ मिलेगा। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके परिक्रमा जरूर करके आएँ। साथ ही आप भगवान शिव का अभिषेक कर ही करें, इससे आपको विशेष लाभ मिलेगा। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। जिस प्रकार से आपको उपाय बताए हैं वह उपाय करें। जिस मुहूर्त में राखी का टाइम बताया है उसी मुहूर्त में आपको रक्षाबंधन का पर्व मनाना है। भगवान आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।